स्वागत है आपका Eduka में। सो, पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स एंड जैसे कि मैंने कहा था कि पार्ट टू यानी इस वीडियो में हम पढ़ेंगे multicellular organisms. सो अगर आपको नहीं पता है कि यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं एंड सेल्स क्या होते हैं तो आप ऊपर आ रहे लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं multicellular organisms क्या होते हैं। Multicellular organisms, इसे हम पिछले वीडियो की तरह multicellular को थोड़ा तोड़ के देखेंगे। सो मल्टी मतलब मोर देन वन और मैनी, मतलब मल्टी मतलब मल्टीपल, एक नहीं, दो तीन चार पाँच छः सात दस ग्यारह, अनकाउंटेबल। देन सेल्यूलर मतलब Cell, यानी अगर हम multicellular को तोड़ के उसका मीनिंग समझें तो मीनिंग बनता है एक से ज्यादा Cell वाला प्राणी, more than one cell. So definition हम यहां पर पढ़ लेते हैं इसकी। Multicellular organisms are the organisms that consist of more than one cell in contrast to unicellular organisms. Multicellular organisms वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो एक Cell से ज़्यादा कंटेन करते हैं, उनके अंदर एक Cell से ज़्यादा सेल्स मौजूद होते हैं। तो उन ऑर्गेनिजम्स को हम multicellular organisms कहते हैं। एंड अगर हम उनके एग्जाम्पल्स लें तो सबसे पहला एग्जाम्पल एनिमल्स एंड ह्यूमंस। जैसे अगर आप अपने आप को भी देखेंगे तो आपके खाना पचाने के लिए अलग Cell होंगे, आपके ब्रेन के लिए अलग सेल्स हैं, आपके हार्ट के लिए अलग सेल्स हैं। तो इस तरह से अलग-अलग सेल्स होते हैं, मल्टीपल सेल्स होते हैं जो मल्टीपल फंक्शंस हमारी बॉडी में करते हैं। एंड एग्जाम्पल्स हैं all species of animals including humans, land plants, ज़मीन वाले पौधे, and most fungi are multicellular as are many alga. मतलब यहाँ पर जो बैक्टीरियाज होते हैं, जो बैक्टीरिया फंजाई एंड एल्गा है, वो भी multicellular organisms हैं।
सो, यहाँ पर हमारा जो है टॉपिक ख़त्म होता है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट्स में आप लिख सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो भी आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा नहीं लगा तो भी नीचे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये वीडियो अच्छा क्यों नहीं लगा, ताकि मैं अगली बार आपकी बात पर ध्यान दूं और इस वीडियो को और इम्प्रूव इम्प्रूव करने की कोशिश कर सकूं।